पीर पैंती एशीपुर बाराहाथ थानाक शेत्र अंतरगत राम बर्मसिया के रोहित कुमार साह और छोटु साह उम्र 22 वर्ष का शव जुर्कु सिया टिकब भह्यार के कुवां से बरामत किया गया मृतक के पिता हिर्दे नारायन साह ने बताया कि मृतक रोहित कुमार हटिया में हलवी मसाला का दुकान दारी करता था दिन बुधवार को मृतक रोहित कुमार हटिया करके शाम को घर में खाना खाने के बाद सभी लोग सोने चले गए बितक पी छट पर सोने चला गया, जब सुबह हुई तो काफी देर तक दिखाई नहीं दिया तो खोज बिन करने लगे लेकिन पता नहीं चला उसके बाद सभी रिलेशन दोस्तियारी में पता लगाया गया कहीं पता नहीं चला उसके बाद लगातार उसी दिन से खोजने में लगे रहे देर रात शुक्रवार को ग्रामीनों के द्वारा शोर गुल हुने की बात आए बह्यार के कुवा में किसी का शव फेका हुआ है इस बात की जानकारी मिलते ही घटना स्थल पर पहुंच कर देखा गया तो शव तैरता हुआ नजर आया घटना की सूचना पुलिस को मिलते ही मौके पर पहुंच कर शव को कुवा से बाहर निकलवा कर पहचान करवाया गया वितक के परिजनों के द्वारा शव की पहचान कर घर पे लाया उसके बाद शव को पुलिस अपने कबजे में लेकर पोस्ट मार्टम के लिए भीज दिया गया वही थाना अध्यक शन कर घर से बुला कर हत्या किया गया है वितक का मा पिता भाइक बेहन सहित परिजनों का रो रो कर बुरा हाल है पीर पैंती से परशुराम शर्मा की रिपोर्ट और जोर से गुलेगा नाम की एपका इसटेसा नाम क्या उत्या प्याद गटम स similar किए इसटेए कंद सब भरे बहाई निकाला इंगाला मुह मूह मार के चुरू लिया है इसब अजोरु अधाय कब से लाकता था है इसके बाद आज मिला आज मिला इसे लग रहा है संका क्या इसे लग रहा है जोडिया फिल्बुकी है शोड़ वुपक कि उसे ल्ग खब खब कुम आशा आज मिला इसे लिए है